स्वागत है आप सभी का maths with SHAHID ANSARI YouTube channel पर। और इसमें आप देख रहे हैं यहाँ पे अर्धवार्षिक परीक्षा सत्र 2021-22 कक्षा 9वीं samajik vigyan का प्रश्न पत्र संपन्न हुआ। और इसमें आप देख रहे हैं कि सही विकल्प चुनकर यहाँ पे पहला प्रश्न दिया गया था सही विकल्प चुनने का, तो इसके सही सही आंसर हमें देना था। द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था, तो इसका सही आंसर है मई 1945 को हुआ था। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे आप देख रहे हैं किस देश में पार्लियामेंट को ड्यूमा कहा जाता है, तो इसका सही आंसर है रूस को कहा जाता है। भारत का किस गोलार्ध में स्थित है, तो इसका सही आंसर है ये उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे धुआंधार जलप्रपात प्रपात किस राज्य में स्थित है, तो ये जबलपुर में स्थित है, तो ये मध्य प्रदेश में आता है। और इस प्रकार से ये पांचवें प्रश्न को देख रहे हैं कि संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी, तो इसका सही आंसर है दिसंबर 1946 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करता है, तो इसका सही आंसर था का राष्ट्रपति करता है। भारत में सर्वाधिक निर्धन जनसंख्या वाला राज्य है, तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वह है बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखने में आ रहा है कि यहाँ पे रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, तो इसमें सही ऑप्शन हमें लिखना था। और इस प्रकार से यहाँ पे पहला प्रश्न था संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष, तो यहाँ पे आपको लिखना है राजेंद्र, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, तो ये सही आंसर था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे जैसे कि दूसरा प्रश्न देख रहे हैं एडोल्फ हिटलर का जन्म, तो इसका जन्म खालिस्तान में हुआ था, तो इसका सही आंसर था खालिस्तान में हुआ था। किस सन में हुआ था नहीं पूछ रहा, तो इसका सही आंसर था यहाँ पे ऑस्ट्रिया में हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जैसे कि दिख रहा है तीसरा, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है, तो यहाँ पे इसका सही आंसर है राजस्थान, राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है जैसे कि हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पे उत्तरी मैदान खालिस्तान मैदान से बना होता है, तो इसको हम कहते हैं जलोढ़, इसे हम कहेंगे जलोढ़। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्थव्यवस्था को खालिस्तान क्षेत्रों में विभाजन किया गया है, तो यहाँ पे इसका आंसर आएगा 3। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली हवाओं को खालिस्तान कहते हैं, तो इसे हम लू कहते हैं। हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में ये सभी प्रश्न आपको बताए थे कि ये फंसने वाले हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आप प्रश्न क्रमांक 3 देख रहे हैं, जैसा कि लिखा गया है कि नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर एक शब्द या एक वाक्य में देना है। रूसो की पुस्तक का नाम लिखिए, तो इसका नाम था सामाजिक संविदा, या फिर इसको अंग्रेजी में हम कहते हैं सोशल कॉन्ट्रैक्ट। क्वेश्चन है दूसरा नंबर का, रूस में सामूहिक खेती को किस नाम से जाना जाता है, तो इसे बोला जाता है कोलखोज के नाम से जाना जाता है, तो इसे आप लिख सकते थे कोलखोज के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है इसका यहाँ पर तीसरा, नवंबर के अपराधी शब्द किस के लिए प्रयुक्त किया जाता है, तो यहाँ पे इसका सही आंसर था जर्मन के जर्मनी राजनेता, तो इसका हमें यह आंसर लिखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पे जैसा कि चौथा नंबर पे अरब सागर में स्थित किसी एक द्वीप समूह का नाम लिखिए, तो इसका जो सही आंसर था इसको कहते हैं लक्षद्वीप।
तो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेमोक्रेसी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई थी? तो ये इसकी उत्पत्ति हुई थी ग्रीक जी की जो भाषा है ग्रीक की, वहाँ से हुई थी। इसका सही शब्द था डेमोस, डेमोस से इसकी उत्पत्ति हुई थी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? तो ये 26 जनवरी सन 1950 में लागू हुआ था। इसको आपको पहले भी पूर्व में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंतर्गत बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि उद्योगों की अर्थव्यवस्था के कौन से क्षेत्र में रखा जाता, तो इसे हम द्वितीयक क्षेत्र में रखते हैं। तो यहाँ पे आ गया द्वितीयक। नेक्स्ट है यहाँ पे, जैसा कि हम देख रहे हैं सही जोड़ी, सही जोड़ी में के अंतर्गत आपको इसमें सही जोड़ी लगाना था। तो कार्ल मार्क्स, इसका जो सही आंसर था वो क्रांति का प्रेरणा स्रोत से है, रूसी क्रांति का प्रेरणा स्रोत। दूसरा है आर्थिक मंदी, तो ये सन उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी और विश्व का सबसे बड़ा देश है रूस। इसके बाद नेक्स्ट है सांभर, सांभर ये संबंधित है खारे पानी की झील से। और निरंकुश शासन, तो ये इसका संबंध है तानाशाही से। और बी आर अंबेडकर जो थे प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। तो इस प्रकार से इसकी सही जोड़ी इस प्रकार से आपको बनानी थी। नेक्स्ट है सत्य एवं असत्य लिखना। सत्य और असत्य की बात करते हैं तो पहला प्रश्न दिया गया है यहाँ पे, भारतीय संविधान अलिखित है, तो ये कथन आपका बिल्कुल असत्य है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मित्र राष्ट्रों के समूह में इंग्लैंड, फ्रांस और रूस शामिल थे, तो ये कथन बिल्कुल सत्य है। और उत्तरी मैदान में देश के खनिज भंडार हैं, तो ये बिल्कुल कथन असत्य है। इसके बाद कृष्णा और कावेरी नदी हिमालय से निकलने वाली प्रमुख नदियां हैं, तो ये कथन भी असत्य है। इसका चीन में हमेशा कम्युनिस्ट पार्टी की ही सरकार होती है, तो ये कथन सत्य है। और मौसमी बेरोजगारी द्वितीय क्षेत्र में पाई जाती है, तो ये कथन बिल्कुल असत्य है। तो इस प्रकार से सत्य और असत्य कथन के आंसर देना थे। नेक्स्ट है यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपको हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की दृष्टिगत हमने आपको पूर्व के वीडियो में प्रश्न बैंक में बताया था कि इस प्रकार के प्रश्नों का आप ज़रूर याद करके जाएं। और उसी प्रकार के प्रश्न आप देख रहे हैं यहाँ पे सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन यहाँ पे फंसे हैं, तो आपको आपका पेपर बहुत अच्छा गया होगा, ऐसी हम कामना करते हैं। इसी कामना के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।